Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ सूजी बहुत ही टेस्टी breakfast की रेसिपी। तो चलिए पे बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कप सूजी ले लिया है। तो यहाँ पे मैंने मोटी वाली सूजी लिया है, आप चाहे तो बारीक वाली भी सूजी ले सकते हैं। अब हम इसमें चार चम्मच चावल का आटा मिलाएँगे। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप मैदा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमने चार चम्मच चावल का आटा लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे हल्का सा मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने इसे मिक्स कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इसमें छाछ मिलाएँगे। आप छाछ के जगह दही भी ले सकते हैं। बस आपको क्या करना है, दही ले लीजिए और इसमें हल्का सा पानी मिला लीजिए। तो धीरे धीरे करके छाछ डालेंगे और हम बैटर को तैयार करेंगे। ध्यान रहे इसमें एक भी लम्स ना हो, तो इसे अच्छे से मिलाते हुए बैटर को तैयार कर ले। तो इसे अच्छे से फेंट लें। तो देख सकते हैं हमने सूजी को अच्छे से मिला लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे ढक के 10 मिनट के लिए रख देंगे। तो 10 मिनट हो गया है, सूजी हमारी फूल गई है। तो इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं। तो देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से फूल गई है। तो ये हमें थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो हम इसमें थोड़ा सा छाछ मिलाएँगे। तो ज़्यादा नहीं, एक दो चम्मच छाछ मिलाएँगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसे तीन से चार मिनट तक लगातार फेंटते रहेंगे। तो ये देखिए हमने इसे फेंट लिया है। अब हम इसमें एक कटी हुई प्याज डालेंगे, दो से तीन हरी मिर्च, एक कटा हुआ टमाटर और थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती। आप इसमें और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं जो आपके पास हो। अब हम इसमें स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे। तो आधा चम्मच हमने जीरा डाला। अब हम इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। साथ में हम कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे। आप चाहें तो अदरक का पेस्ट भी ले सकते हैं। चलिए अब सबको मिक्स कर लेते हैं। तो सब्जियों को अच्छे से बैटर के साथ मिक्स कर लीजिए। आप इसमें मनपसंद और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं जो आपके पास हो। और एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में। तो सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
तो देख सकते हैं बैटर हमारा तैयार है। यहाँ पे हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया है तो अच्छा सा गरम होना चाहिए। तो तेज़ आंच पे पहले तेल गरम कर लीजिए। अब हम क्या करेंगे, बैटर को लेंगे और एक से डेढ़ चम्मच बैटर को डालेंगे। तेल में एक बार में जितना है उतना डालें। तो यहाँ पे हमने टोटल तीन बना के तैयार किया। इसे हम अब स्लो आंच पे दो मिनट के लिए सिकने देंगे। तो दो मिनट हो गया है। इसमें हल्का हल्का सा ऊपर से तेल डालेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसे पलट देते हैं क्योंकि ये नीचे से सिक चुका है। इसे जल्दबाजी ना करें पलटने में, नहीं तो ये टूट जाएगा। पहले दो से तीन मिनट तक इसे सिकने दे। तो ये देखिए हमने इसे पलट दिया। अब हम दूसरे साइड से भी दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे मीडियम आंच पर। तो इसे हम क्या करेंगे, एक से दो बार ऐसी पलट पलट के इसे फ्राई करेंगे ताकि ये अंदर से तक पक जाए। तो अभी गैस को स्लो टू मीडियम में रखें, तेज़ ना करें, नहीं तो ये ऊपर से जल जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो ये देखिए नाश्ता हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है। तो बस अब हम क्या करेंगे, इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो सारे नाश्ते को ऐसी प्लेट में निकाल लें और बचे हुए नाश्ते को हमें ऐसे ही तैयार कर लेना है। तो गर्मा गर्म suji ka nashta बनके तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में और बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।